बच्चों आज हम लोग नेक्स्ट न्यूमेरिकल को सॉल्व कर रहे हैं जो कि आपका KCL पे बेस्ड है, ठीक है, किरचॉफ्स करंट लॉ पे बेस्ड एक न्यूमेरिकल है, ठीक है, वो हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, in the network of figure 2.15, ये जो आपका फिगर दिया हुआ है, the different currents and voltages are under I two का वैल्यू गिवन है, मतलब जो आई टू यहाँ पे देखिए इसका करंट का वैल्यू गिवन है, आई फोर, आई फोर कहाँ है यहाँ पे गिवन है, और वी थ्री जो वोल्टेज ड्रॉ, वी थ्री मतलब वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस थ्री पॉइंट, मतलब यहाँ पे कैपेसिटर के क्रॉस का वोल्टेज आपको four E to minus two T दिया हुआ है। तो using K C L find voltage V one, आपको वी वन का पता लगाना है, वी वन कहाँ होगा तो यहाँ होगा, यानी वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस इंडक्टर निकालना है, मतलब फोर हेनरी के क्रॉस में वोल्टेज ड्रॉप कितना होगा, यही क्वेश्चन आपका, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले कुछ नहीं करेंगे, यहाँ पे ये देखिए नोड बन रहा है, ये नोड पॉइंट बन रहा है, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, नोड पे हम लोग क्या अप्लाई करते हैं, KCL अप्लाई करते हैं। तो अप्लाई कर देंगे सबसे पहले हम लोग apply KCL at node point. तो जब KCL हम नोड पॉइंट पे अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, ठीक है। तो जब अप्लाई करेंगे तो देखिए मैं यहाँ पे एजम्पशन ले लेता हूँ, इनकमिंग करंट जो होता है वो क्या होता है, पॉजिटिव होता है, और आउटगोइंग करंट जो होता है वो क्या होता है, निगेटिव होता है। तो इनकमिंग करंट पॉजिटिव मतलब I one यहाँ आ रहा है, तो हम इक्वेशन क्या फॉर्म करेंगे, तो I one अंदर आ रहा है मतलब इनकमिंग इसलिए पॉजिटिव है, तो I one को प्लस लिखा। आई टू क्या है, ये भी देखिए इनकमिंग हो रहा है नोड पे, तो ये भी पॉजिटिव लिखूंगा तो प्लस क्या हो गया, आई टू हो गया। और I three क्या है, ये भी इनकमिंग है, नोड के अंदर आ रहा है, मतलब ये प्लस I three हो गया। लेकिन यहाँ पे आई फोर जो है इस नोड से आउटगोइंग करंट है, आउटगोइंग करंट को मैंने निगेटिव माना है, तो माइनस क्या हो जाएगा, I four equal to zero हो जाएगा। ओके, तो यहाँ तो इक्वेशन फॉर्म कर दिया। अभी देखूंगा कि कौन कौन सा वैल्यू गिवन है और कौन कौन सा वैल्यू नहीं गिवन है। देखिए I two is given in your question, तो आई टू आपको पता है, यहाँ मैं चेंज, आई टू आपको पता है यहाँ पे। फिर देखिए आई फोर भी गिवन है, आई फोर भी पता है आपको, देखिए आई फोर यहाँ गिवन है। फिर आपको टर्म यहाँ से एक्चुअली क्या फाइंड आउट करना है, तो आप देखो यहाँ पे I three हम पता लगा सकते हैं। यहाँ पे अगर I three का पता लग जाएगा, क्योंकि यहाँ पे टू फैराड का आपका कैपेसिटर दिया हुआ है, ठीक है, करंट थ्रू the capacitor अगर पता चल जाएगा तो फिर I one निकालना आसान हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग I three का वैल्यू निकालते हैं। तो I three का जो वैल्यू होगा वो क्या होगा, C D V by D T, क्योंकि current through the capacitor C D V by D T होता है। सी का वैल्यू गिवन है टू और डी बाई डी टी लिख दिया, और जो इसके क्रॉस जो वोल्टेज है वो कितना दिया हुआ है, तो ये देखिए we three के क्रॉस मतलब कैपेसिटर के क्रॉस में वोल्टेज आपको गिवन है क्वेश्चन में ही फोर कितना दिया है, E to the power minus two T दिया है। तो अब इसको सॉल्व कीजिए, तो टू तो ऑलरेडी ही बाहर में है ही, इसका इसको जब आप कांस्टेंट टर्म तो फोर यहाँ पे रहेगा, टू इंटू फोर लिखेंगे, इसको थोड़ा मैं ठीक से कर देता हूँ, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये टू इंटू फोर, ठीक है, और e to the power minus two t है, इसको जब डिफ्रेंशिएट करते हैं तो यहाँ क्या लिखते हैं, तो e to the power minus two t यहाँ तो रहेगा ही, और ये क्या होगा, एक कोएफिशिएंट आगे आ जाएगा, यहाँ पे कोएफिशिएंट कितना आएगा, तो ऑब्वियसली माइनस टू, ठीक है, यहाँ पे कोएफिशिएंट माइनस टू आ गया। तो फाइनली जो आंसर आया आपका यहाँ पे फोर टू जा एट टू जा सिक्सटीन, यानी minus sixteen e to the power minus two t आ गया। तो ये किसका वैल्यू मिल गया मेरे को, आ, करंट थ्रू द कैपेसिटर का पता चल गया। I three भी निकल गया यहाँ पे, तो I one निकालना आसान हो गया, तो सारा वैल्यू गिवन है आपको, ठीक है। तो अब क्या करेंगे हम लोग, देखिए अब हम लोग इस सभी वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करते हैं और यहाँ से फाइनल वैल्यू निकालते हैं हम लोग। तो I one निकालना है, छोड़ देते हैं। आई टू का वैल्यू पता है five e to the power minus two t है, और फिर I three का वैल्यू अभी जस्ट मैंने निकाला है, ये क्या हो गया minus sixteen e to the power minus two t हो गया। फिर आई, आई फोर जो है वो कितना हो जाएगा, तो ये आपको थ्री साइन टी दिया है, इसको हम माइनस थ्री साइन टी लिख दिया, ठीक है, इक्वल टू क्या लिखेंगे, जीरो लिखेंगे, तो जीरो लिख दिया। तो I one का जो वैल्यू हो गया यहाँ से ये कितना हो जाएगा, तो देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, इसको इधर ले जाएंगे तो प्लस थ्री साइन टी हो गया, ये हो गया आपका। इसको जब आप सिंप्लीफाई करोगे तो सोलह में पाँच गया ग्यारह, तो माइनस ग्यारह उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, ग्यारह e to power minus two t हो गया, ये आएगा। तो I one का वैल्यू मेरे को पता चल गया, ठीक है। मेरे को क्वेश्चन में क्या बोला है, we one निकालना, तो we one कहाँ है देखिए, तो यही ना है, यहीं पे ना voltage drop across V one होगा, मतलब इंडक्टर के अक्रॉस में। तो we one जब निकालेंगे तो क्या लिखेंगे, L D I by D T, तो एल और D I one by D T हो जाएगा, ठीक है। तो एल तो गिवन है फोर, ओके हेनरी, और डी बाई डी टी तो लिखेंगे ही, और I one जो है वो आपका कितना है, three sine t plus eleven e to the power minus two t, ठीक है। इसको जब सिंप्लीफाई करोगे तो ये कितना हो जाएगा, तो देखिए तो ये थ्री यहाँ पे कांस्टेंट है, थ्री बाहर आ गया। साइन टी को आप क्या लिखोगे, कॉस टी लिखेंगे, साइन टी को क्या लिखेंगे, कॉस टी लिखेंगे, डिफ्रेंशिएशन कॉस टी हो गया। और इधर जो है आपका इसका फिर करेंगे तो अलेवन तो है ही, यहाँ पे एक माइनस टू आ जाएगा, इसको जब डिफ्रेंशिएट करोगे तो e to the power minus यहाँ क्या लिखेंगे टू टी। तो फाइनली ये हो गया थ्री कॉस टी और ये हो गया minus twenty two e to the power minus two t, ठीक है। तो इसको आप मल्टीप्लाई जब कर दोगे तो कितना आ जाएगा, बारह कॉस टी और ये हो गया minus eighty eight e to the power minus two t, okay. तो ये वैल्यू आ रहा है आपका twelve cos t minus eighty eight e to minus two t. तो ये आपका क्या निकल गया, तो वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस वन, मतलब इंडक्टर के अक्रॉस में जो वोल्टेज है यानी we one जो है वो twelve cos t minus eighty eight e to the power minus two t answer होगा। Okay, thank you.